So Hello Everyone, Guys, यह है क्राइसल के क्वार्टर वन के रिजल्ट तो आगे यहाँ पर देखते हैं कि इस शेयर के रिजल्ट से यहाँ पर कैसे आए हैं तो शुरुबात करेंगे हम यहाँ पर इस शेयर के टोटल इंकम से तो yearly basis में यहाँ पर जो इंकम है वो around यहाँ पर 788.80 करोड था जो quarterly basis में 815.44 करोड यहाँ पर हो गया है quarterly basis में यहाँ पर जो शेयर की इंकम है वो यहाँ पर इंक्रीज हुई है और टोटल इक्सपैंस जो है yearly basis में 593.85 करोड था जो quarterly basis में 607.48 करोड हो गया है income के साथ यहाँ पर share के expense भी increase हुए है और total comprehensive income yearly basis में 179.15 करोड था जो quarterly basis में 139.12 करोड यहाँ पर हो किया है यानि profit share के जो है वो यहाँ पर decrease हुए है और earning per share yearly basis में 20.60 पैसे था जो quarterly basis में 20.53 पैसे यहाँ पर हो किया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं वैसे share के result यहाँ पर बढ़िया ही देखने को मिले हैं बस यहाँ पर जो profits है वो थोड़े decrease हो गए हैं अब बात करते हैं price level की तो इस मन तक का maximum target 4,600 या उससे अब आब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो hold करके रखना चाहें आप share को वैसे तो long term के perspective से भी यहाँ पर hold करके रख सकते हैं